नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। ऑस्ट्रेलिया में हिंदू मंदिरों पर हमले का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। ब्रिस्बेन के श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर में Khalistani समर्थकों ने तोड़फोड़ की है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया में हिंदू मंदिरों में तोड़फोड़ की निंदा की है और कहा है कि इस मामले को कैनबरा में ऑस्ट्रेलियाई सरकार के सामने उठाया गया है और अपराधियों के खिलाफ शीघ्र जांच के लिए कहा गया है। ऑस्ट्रेलिया में लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। जनवरी में ऑस्ट्रेलिया के कैरम डाउन्स में श्री शिव विष्णु मंदिर में भी तोड़फोड़ की घटना सामने आई थी। यहां पर तमिल हिंदू समुदाय के तीन दिवसीय थाई पोंगल त्योहार में कई भक्तों के दर्शन के लिए आने के बाद 16 जनवरी को ये मामला सामने आया था। इससे पहले Khalistani समर्थकों ने मेलबर्न में 15 जनवरी 2023 की शाम को एक कार रैली कर जनमत संग्रह के लिए समर्थन हासिल करने की कोशिश की थी, जिसमें उन्हें कामयाबी नहीं मिल पाई थी। वहीं 12 जनवरी को ऑस्ट्रेलिया के मिल पार्क में बीएपीएस स्वामी नारायण मंदिर को भारत विरोधी और हिंदू विरोधी भित्ति चित्रों से भर दिया गया था। मंदिर की दीवारों पर भारत विरोधी नारे लिखे हुए थे और मंदिर में तोड़फोड़ की गई थी। इसके अलावा मेलबर्न के इस्कॉन मंदिर के प्रबंधन को हरे कृष्ण मंदिर के रूप में भी जाना जाता है। मंदिर की दीवारों को भारत विरोधी भित्ति चित्रों के साथ तोड़ दिया गया था। भारत ने इन हमलों की कड़ी निंदा की है और विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने आश्वासन दिया है कि ऑस्ट्रेलिया में हमारे महावाणिज्य दूतावास ने स्थानीय पुलिस के साथ मामले को उठाया है। हमने अपराधियों के खिलाफ त्वरित जांच कार्रवाई और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के उपायों का अनुरोध किया है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।